हेलो एवरीवन, तो अभी हम इसमें बैक डिज़ाइन और स्लीव्स बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर इसको कट कर लिया है। तो एक बार मेज़रमेंट देख लेते हैं। टोटल लेंथ हमें साढ़े तेरह इंच रखनी है। वन इंच इसमें प्लस किया, साढ़े चौदह इंच लिया। शोल्डर लिया साढ़े पाँच इंच, आर्मोल लिया है छः इंच। यहाँ पे चेस्ट का चौथा भाग लिया साढ़े नौ इंच, टू इंच लिया मार्जिन के लिए। वेस्ट थर्टी वन उसका फोर्थ पार्ट लेंगे। टू इंच मार्जिन के लिए और वन इंच बैक टक्स के लिए लिया है। नेक की लेंथ हम यहाँ पे इलेवन इंच रख रहे हैं। आप अपने अकॉर्डिंग नेक की लेंथ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरीके से शेप दिया। यहाँ पर इस तरीके से शेप देना है। इसे कट करेंगे। ये जो कट किया उसको हमें साइड में रखना है और मेन फैब्रिक को राइट राइट साइड पर रखेंगे। उस तरह से कट कर लेना है। मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए स्टिच करना है। तो पहले हम नीचे के साइड से स्टिच करेंगे, इसमें हमें पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। और अब हम नेक को स्टिच करेंगे। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे, पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे। इसे पलट देना है। साइड से एक स्टिच करेंगे। नेक को भी स्टिच कर देना है। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे।
ये देखिए तो इसको स्टिच कर लिया है। अब जो फैब्रिक था जिसकी हमने डिज़ाइन कट की थी उसको लेना है और लाइनिंग फैब्रिक पर रखना है और इसे यहाँ से एज इट इज़ लेना है। साइड से हम वन इंच एक्स्ट्रा लेकर कट करेंगे इसको, क्योंकि वन इंच हम इसमें मार्जिन ऐड कर रहे हैं। मेन फैब्रिक पर भी कट कर लिया है। मेन फैब्रिक जो रॉन्ग जो लाइनिंग फैब्रिक है उसमें इस तरह से डोरी लगा लेनी है। ये देखिए इसको इस तरीके से रखकर हम इसे स्टिच करेंगे। तो लाइनिंग फैब्रिक रखा, उसके ऊपर मेन फैब्रिक रख दिया है। कट लगाना है और इसे पलट देना है। पलटने के बाद साइड से एक स्टिच करेंगे। और साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देना है। अब इसमें हमें लेस लगानी है, तो यहाँ पर मैं सीक्वेंस वाली लेस लगाई है। ये देखिए लेस को स्टिच कर लिया। दूसरे साइड भी इसी तरीके से लगाना है। अभी हम इसमें लटकन लगाएंगे। तो एक सर्कल कट किया, उसको सेंटर से कट किया और इस तरीके से लटकन को स्टिच कर लेना है लाइनिंग के साथ। ये देखिए लेस को लगा दिया। अब यहाँ पर हमें ये लटकन को इस तरीके से लगा देना है। इसको पलट देना है। अब देखिए नेक को हम इस तरीके से स्टिच करेंगे।
स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर हमें लेस लगा लेनी है नेक पर ग्रे कलर की। तो ये देखिए लेस को लगा दिया है। साइड से एक स्टिच और कर लेना है। ये देखिए बैक टक्स लगाएंगे जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे। ये देखिए तो इसी के साथ हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया। बस हमें यहाँ पर नीचे के साइड लेस लगा लेनी है। तो देखिए ये हमारा बैक पार्ट का फाइनल लुक। अब हम स्लीव्स को स्टिच करेंगे। तो नॉर्मली मैंने स्लीव्स में जॉइंट लगाया है और इस तरीके से रखकर मेन फैब्रिक और लाइनिंग फैब्रिक को स्टिच कर देना है। ये देखिए स्टिच किया। स्लीव्स को हमें कट करना है तो हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ना है। बाकी जो आर्मोल है वो टेन पॉइंट फाइव इंच है। टेन पॉइंट फाइव इंच पे मार्किंग करेंगे। यहाँ से लेंथ इसकी टेन पॉइंट फाइव इंच रखनी है। थ्री पॉइंट फाइव इंच पर स्लीव्स को डाउन करना है। स्लीव्स जो राउंड है वो है थर्टीन इंच, उसका हाफ लेना है six point five inch. Two inch हम मार्जिन के लिए ऐड करेंगे और उसे कट कर देना है। इसी को रखकर हम एक स्लीव्स और कट कर लेंगे और फ्रंट का शेप भी दे देना है हमको इसमें।
ये देखिए इस तरीके से। और अभी इसे हमें स्टिच कर लेना है साइड से। तो ये देखिए हमने इसको स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हमें 5.5 इंच पे मार्किंग करनी है। 5.5 इंच का सेंटर लिया। विड्थ इसकी हमने वन इंच रखी है और इस टाइप से हमें लीफ शेप दे देना है इसका। साइड से वन इंच एक्स्ट्रा लेकर कट करेंगे और इसे हम लाइनिंग फैब्रिक पर पेस्ट करेंगे। तो देखिए इसे पेस्ट कर लिया। जो स्लीव्स है उसके सेंटर पर हम एक मार्किंग करेंगे और ये जो डिज़ाइन है उसको सेंटर पर रखकर स्टिच करना है। सेंटर का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे, पूरे ही डिज़ाइन पर कट लगाएँगे। इस तरह से फोल्ड करेंगे अंदर के साइड। साइड से एक स्टिच कर देना है। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है। तो इसकी वीडियो भी चैनल पर अपलोड हो गई, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसे भी ज़रूर से देख लीजिएगा, या आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसकी लिंक मिल जाएगी। तो शोल्डर को स्टिच कर देना है, एक स्टिच बैक साइड पर करना है और स्लीव्स को सेंटर पर रखकर ज्वाइन कर देना है। तो स्लीव्स का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक कट किया था उसको हम फ्रंट में स्टिच करेंगे।
अभी सेंटर पर पिन अप करते हुए साइड से स्टिच करना है। साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। ब्लाउज़ को उल्टा करके एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। अब यहाँ पर हमें वेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है सेवन पॉइंट फाइव इंच पर। यहाँ चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर नाइन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करनी है। यहाँ पर स्लीव राउंड का हाफ लेना है सिक्स पॉइंट फाइव इंच और तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगा देनी है।
तो फ्रेंड्स, ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट हो गया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.